Good evening students, CTET के इस फर्स्ट क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज से हम pedagogy ऑफ इंग्लिश की शुरुआत करेंगे, जिसमें हमारा पहला यूनिट होगा लर्निंग एंड एक्विजिशन। तो लर्निंग एंड एक्विजिशन समझने से पहले हम लैंग्वेज समझेंगे कि लैंग्वेज क्या होता है और लैंग्वेज में ही हम लर्निंग एंड एक्विजिशन देखेंगे। देखिए, सिंपली अगर इसका डेफिनेशन देखा जाए तो लैंग्वेज, लैंग्वेज एक ऐसा मीडियम होता है जिसके माध्यम से आप क्या करते हैं, अपनी फीलिंग्स को, अपने थॉट्स को, अपने इमेजिनेशन को क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं। ठीक है, तो ये आपका क्या होता है, लैंग्वेज होता है। अब सिंपली हम इसका डेफिनेशन देखते हैं। लैंग्वेज इज द, यहाँ ध्यान दीजिएगा, language is the medium by which man can communicate his feelings और थॉट्स बाय स्पीकिंग, मतलब सुनना, स्पीकिंग बोलना, लिसनिंग सुनना, राइटिंग लिखना एंड रीडिंग। तो ये सब क्या है, अपने लैंग्वेज को क्या करता है, वो एक्सप्रेस करता है। किसके माध्यम से? स्पीकिंग के माध्यम से, लिसनिंग के माध्यम से, राइटिंग के माध्यम से और रीडिंग के माध्यम से। इसके अलावा क्या करता है वो, सिंबल के माध्यम से भी क्या करता है, संकेतों के माध्यम से भी अपनी लैंग्वेज को क्या करता है, प्रकट करता है। ठीक है, अपनी लैंग्वेज का उपयोग करता है और अपनी फीलिंग्स और थॉट्स को क्या करता है, एक्सप्रेस करता है। ठीक है, अब बात आती है, अब चूंकि हम लैंग्वेज समझ चुके हैं तो अब हम चूंकि लैंग्वेज से ही हम क्या करते हैं, यहाँ पर बात ही हो रही है लैंग्वेज की, तो यहाँ पर एक एक्विजिशन आता है और एक लर्निंग आता है। तो लैंग्वेज लर्निंग और लैंग्वेज एक्विजिशन, तो लैंग्वेज एक्विजिशन क्या होता है ये समझेंगे। तो देखिए, अच्छा ये देखने से पहले लैंग्वेज से क्या क्वेश्चन बनता है ये आप देख लीजिए। Language lab is more helpful for pronunciation correction, बिल्कुल हाँ, इसमें लैंग्वेज क्या करता है, मदद करता है। अंडरस्टैंडिंग स्पोकन इंग्लिश, ठीक है, स्पोकन इंग्लिश बिल्कुल सही है। इनोवेटिव टीचिंग, बिल्कुल, तो ये तीनों सही है, तो हमारा फोर्थ आंसर क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। चलिए, अच्छा, लैंग्वेज के लिए कुछ मनोवैज्ञानिक भी हैं जिन्होंने अपनी बात कही है। ठीक है, यहाँ से तो क्वेश्चंस नहीं बनते हैं, लेकिन यहाँ पर जो आपका मेन है नॉम चॉम्स्की, यहाँ से आपका क्वेश्चन बनता है, तो इस पे हम ध्यान देंगे। क्या कहते हैं Noam Chomsky? According to Chomsky, Chomsky के अनुसार Chomsky's theory is based on the idea that all language hold similar structures and rules, also known as universal grammar. तो चॉम्स्की की थ्योरी क्या कहती है? चॉम्स्की की थ्योरी कहती है कि हमारा जो, अ, लैंग्वेज होता है, हमारे सारे जो लैंग्वेज होते हैं, हमारी जितनी भी भाषाएं होती हैं, उसमें सिमिलर स्ट्रक्चर्स, समान रूप से क्या होती है, संरचनाएं एंड रूल्स और नियम होते हैं, ठीक है। तो नॉम चॉम्स्की कहते हैं कि जितनी भी भाषाएं होती हैं उनमें समान रूप से स्ट्रक्चर्स, संरचना और रूल्स, नियम होते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, जिन्हें हम यूनिवर्सल ग्रामर, ठीक है, वैश्विक व्याकरण के नाम से जानते हैं, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनते हैं, लेकिन जब हम मनोवैज्ञानिक देखेंगे तो हम इन सबको ध्यान से पढ़ेंगे। आज हम इंट्रोडक्शन देखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ से question, as per as Noam Chomsky theory the role of language acquisition device L A D is to. तो जहां पर चॉम्स्की की बात है और ऑप्शन में अगर आपका ग्रामर का बात है तो आप आंख बंद करके इस पर टिक कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए हमारा स्टार्ट होगा यहाँ से लैंग्वेज एक्विजिशन और लैंग्वेज लर्निंग। क्या होता है लैंग्वेज एक्विजिशन और क्या होता है लैंग्वेज लर्निंग। देखिए लैंग्वेज एक्विजिशन की जहां पर बात है तो सिंपली याद रखिएगा कि जो लैंग्वेज एक्विजिशन होता है वो नेचुरल होता है। क्यों? क्योंकि एक्विजिशन का मतलब होता है चीजों को क्या करना, एक्वायर करना या अर्जित करना या ग्रहण करना। कैसे? एकदम नेचुरल वे पे। देखिए इसमें किसी भी प्रकार का मेहनत नहीं लगता। इसका सबसे बड़ा आप, आपका ऑप्शन है आपका मदर टंग, ठीक है, जिसे हम आप लोग क्या कहते हैं, मातृभाषा कहते हैं, या आपका घरेलू भाषा भी होता है। अब जैसे आपका एक उदाहरण हम ले सकते हैं, आपका छत्तीसगढ़ी बोली, ठीक है। आप लोग देखते होंगे आप कितने अच्छे से छत्तीसगढ़ी बोली बोलते हैं, क्योंकि आपको ऐसे सीखे तो नहीं है बैठ के कि किताबों से आप पढ़कर सीखे हैं, एकदम नेचुरल वे पर आप सीखे हैं। तो ये क्या है आपका लैंग्वेज एक्विजिशन, क्योंकि आप घर में रहते रहते अपने इन्वायरमेंट से, अपने आसपास की चीजों से चीजों को क्या किए हैं, लैंग्वेज को एक्वायर किए हैं, अर्जित किए हैं या ग्रहण किए हैं। जहां पर एक्विजिशन की बात आ जाए समझना कि ये नेचुरल है और ग्रहण किया गया है। लेकिन जस्ट अपोजिट अगर यहाँ पर लर्निंग की बात आ जाए, लर्निंग मतलब सीखना, क्या सीखना, लैंग्वेज सीखना। अगर आप अपना फर्स्ट लैंग्वेज क्या कर रहे हो, समझने के बाद सेकंड लैंग्वेज या फॉरेन लैंग्वेज, जैसे आपको मैंने एक उदाहरण दिया छत्तीसगढ़ी बोली का, ठीक है, छत्तीसगढ़ी आपको आ रहा है, आप उसको ऐसे बैठ के तो सीखे नहीं थे, लेकिन अब आप क्या कर रहे हैं, इंग्लिश सीखना चाहते हैं या कोई और लैंग्वेज सीखना चाहते हैं, ठीक है, अरबी, फारसी, जो भी आप सीखना चाहते हैं, तो ये क्या होगा आपका, आपका लैंग्वेज लर्निंग होगा। क्यों? क्योंकि इसको आप प्रॉपर कॉन्शियस होकर क्या कर रहे हैं, सीख रहे हैं, ठीक है, एकदम अलर्ट होकर आप चीजों को समझने का प्रयास कर रहे हैं। पर इसमें लैंग्वेज एक्विजिशन में ऐसा नहीं है, आप बिल्कुल भी अलर्ट नहीं है, ठीक है, मनमौजी टाइप से आप रहते हैं, ऑटोमेटिक आप चीजों को सीख रहे हैं। जहां पर आप ऑटोमेटिक अपने भाषा को सीख रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं, वहां पर लैंग्वेज एक्विजिशन होगा। लेकिन आप एक प्रॉपर वे पे, सिस्टमेटिक वे पे अगर आप भाषा को सीख रहे हैं तो वहां पर आपका क्या होगा, लैंग्वेज लर्निंग होगा।
अभी हम क्या करेंगे, इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे, difference between language acquisition and language learning. ये देखिए, एक ये इमेज है, यहाँ पर ये बच्चा क्या कर रहा है, अपनी जो भी भाषा है वो तो उसे आता ही है, क्योंकि बच्चा जब भी स्कूल जाता है तो उसकी खुद की एक लैंग्वेज होता है जो घर से सीखा हुआ होता है या समझा हुआ होता है। लेकिन जब वो स्कूल जाता है तो वो क्या करता है, स्कूल के भाषाओं का प्रयोग करता है, सीखता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, बच्चा लैंग्वेज का लर्न कर रहा है, लैंग्वेज को सीख रहा है। लेकिन यही बच्चा क्या करता है, छोटा सा है और वो अपने वातावरण से, अपने घर वालों की बातें सुनकर, जो भी चीज़ों को, जिस भी भाषा को क्या कर रहा है, सुन रहा है, प्रयोग कर रहा है, यही है क्या इसका लैंग्वेज एक्विजिशन है, ठीक है। और बताती हूँ कि जब आप लोग स्कूल जाते होंगे तो आप देखते होंगे कि आप लोग, आपको तरह-तरह के लोग मिलते हैं। आप जिस भाषा में अपनी मम्मी पापा, भाई बहन से बात कर सकते हैं, क्या आप उस लैंग्वेज में अपने टीचर से बात कर सकते हैं? नहीं, आप नहीं बात कर सकते। तो ये क्या है, आपका जो लैंग्वेज लर्निंग होता है ना, ये बिल्कुल फॉर्मल होता है, लेकिन ये फॉर्मल नहीं होता है। कौन फॉर्मल नहीं होता है आपका? लैंग्वेज एक्विजिशन। ये बिल्कुल फॉर्मल नहीं होता, ये बिल्कुल नेचुरल रहता है और सिस्टमेटिक भी नहीं होता है, बिल्कुल ऑटोमेटिक होती है। जैसे आप लोग घर का जो इन्वायरमेंट है वो लैंग्वेज एक्विजिशन वाला है, आप भाषा को ऑटोमेटिक क्या कर रहे हैं, अर्जित कर रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं। लेकिन आपका स्कूल है या कॉलेज है या क्लास है, यहाँ पर आप लैंग्वेज को क्या कर रहे हैं, लर्न कर रहे हैं, अगर आप कोई नया लैंग्वेज सीख रहे हैं। देखिए दोनों में हम डिफरेंस देखेंगे, यहाँ पॉइंट को समझने का प्रयास करिएगा। लर्निंग क्या होता है, आर्टिफिशियल होता है, और एक्विजिशन क्या होता है, नेचुरल होता है। मैंने आपको बताया है कि जो एक्विजिशन होता है वो क्या करते हैं, हम लोग नेचुरल वे पर सीखते हैं, अपने पेरेंट्स से, अपने घर वालों के आसपास माहौल से, सब क्या करते हैं हम यहाँ पर सीखना क्या करता है, लर्निंग को दर्शाता है। लेकिन अगर हम चीजों को या भाषा को क्या कर रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं, तो वो किसको दर्शाता है, वो आपके एक्विजिशन को दर्शाता है। तो यहाँ पर एक्विजिशन क्या है, यहाँ पर आपका एक्विजिशन नेचुरल है, लेकिन यहाँ पर लर्निंग क्या है आपका, लर्निंग आर्टिफिशियल है। अब देखिए यहाँ पर आर्टिफिशियल वर्ड का मतलब क्या है, यहाँ पर आर्टिफिशियल वर्ड का मतलब ये है कि आप दूसरे लैंग्वेज को सीखने के लिए, फर्स्ट लैंग्वेज तो आपका हमेशा याद रखिएगा, फर्स्ट लैंग्वेज ऑलवेज आपका एक्विजिशन ही होगा, लेकिन जहां पर सेकंड लैंग्वेज फॉरेन लैंग्वेज की बात है वहां पर हमेशा लर्निंग होगा। क्यों? क्योंकि आप सीख ही तो रहे हैं, सीख रहे हैं तभी तो वो आपका फॉरेन लैंग्वेज है, सेकंड लैंग्वेज है। तो ये क्या होता है आपका आर्टिफिशियल, मतलब कृत्रिम रूप से। कैसे? किताबों के माध्यम से, ग्रामर, आप ग्रामर्स कुछ रूल्स पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे आप लोग देखते होंगे कि आप अपनी बातों को कैसे भी कह देते हैं, लेकिन जहां पर इंग्लिश की बात आती है, ठीक है, आप क्या पास्ट टेंस को फ्यूचर, अ, फ्यूचर में बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि आपने इसको एकदम व्यवस्थित ढंग से पढ़ा है, समझा है, याद किया है। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, इंग्लिश लैंग्वेज को लर्न कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि अगर आप पास्ट टेंस को किसी भी हालत में फ्यूचर टेंस में नहीं कर सकते तो यहाँ पर आप चीज़ों को क्या कर रहे हैं, लर्न कर रहे हैं, क्योंकि वहां पर चीज़ें क्या हो जाएंगी, गलत हो जाएंगी, ठीक है। वो पूरा वही बदल जाएगा, पास्ट में हुआ था लेकिन फ्यूचर में क्या है, होने वाला है, तो दोनों में क्या आ गया, डिफरेंस आ गया। तो इसमें प्रॉपर आप क्या कर रहे हैं, प्रॉपर चीजों का रूल्स याद कर रहे हैं कि पास्ट टेंस में ऐसा होगा, फ्यूचर टेंस में ऐसा होगा, इसमें का ग्रामर ऐसा होगा, इसमें ऐसा होगा, इसमें वर्ब ऑब्जेक्ट, ठीक है, इसमें जो जो, अ, second form, third form, first form आप लगाते होंगे, देन आपका ये क्या बनता है, एक लैंग्वेज बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, कॉन्शियस होकर चीजों को सीख रहे हैं, लर्न कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, जो आप पूरा लैंग्वेज यूज करते हैं, समझते हैं, बोलते हैं, उसी को आप क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। आपके दोस्तों की टोली होती है, वहां पर भी क्या होता है, एक्विजिशन होता है। लेकिन फॉर्मल ऑफिस हो या कोई कंपनी हो या कोई स्कूल हो या हॉस्पिटल हो, जहां पर आप किसी अनजान व्यक्ति से मिलते हैं तो आप एक फॉर्मल लैंग्वेज का यूज करते हैं। तो यहाँ पर लर्निंग भी क्या हो सकता है, एक फॉर्मल हो सकता है। तो आर्टिफिशियल और नेचुरल में आप डिफरेंस समझ गए, तो यही इन दोनों का डिफरेंस, ठीक है। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट है आपका टेक्निकल और नॉन टेक्निकल, ठीक है, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल या पर्सनल। यहाँ पर टेक्निकल का मतलब वही है कि यहाँ पर आप प्रॉपर क्या कर रहे हैं, ग्रामर, रूल्स, ये सब का ध्यान रख रहे हैं। लेकिन यहाँ पर आप पर्सनल, जो मन में आ रहा है, जैसा भी एकदम कंफर्टेबल होकर, एकदम फ्री होकर आप जिन भी चीजों का प्रयोग कर रहे हैं, जिन भी शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, जिन भी वाक्यों का प्रयोग कर रहे हैं, वहां पर आप क्या हो जाते हैं, पर्सनल हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर टेक्निकल होते हैं। आप, आप, आप देखते होंगे कि अगर आप इंग्लिश का कोई भी वर्ड गलत बोलते हैं तो तुरंत आपको डांट पड़ जाता है, तो वहां पर आप क्या हो जाते हैं, टेक्निकल हो जाते हैं। लेकिन अगर आप अपनी हिंदी को, अपनी छत्तीसगढ़ी को किसी भी उस पर बोल रहे हैं तो इतना आपको नहीं टोका जाता। लेकिन इंग्लिश में ये चीजें होती हैं, आप खुद अपने डेली लाइफ में ऑब्जर्व करते होंगे कि अगर आप गलत सेंटेंस बोल देते हैं तो सामने वाला व्यक्ति आपको तुरंत टोकता है इस चीज के लिए। तो ठीक है, ये है आपका टेक्निकल, ये है आपका personal. Priority on written language, ठीक है, इसमें किसको प्रायोरिटी दी जाती है, इसमें रिटन लैंग्वेज को। ये वही बात कर रहे हैं जहां पर हम वही वही चीजें आ रही हैं, जहां पर हम सिस्टमेटिक वे पे चीजों को क्या कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, समझ रहे हैं, देख रहे हैं, सीख रहे हैं। रिटर्न लैंग्वेज लिख कर, पढ़ कर, जैसे भी कर रहे हैं, मतलब आप इसमें क्या कर रहे हैं, आपकी इंद्रियों का प्रयोग हो रहा है, आप अलर्ट भी हैं, सिस्टमेटिक भी हैं, ठीक है, कॉन्शियस भी हैं, फॉर्मल भी हैं। तो ये क्या होता है, सब लर्निंग में होता है। इसमें किसको प्रायोरिटी दी जाती है, इसमें तो मान लीजिए लर्निंग को दी, आपको रिटर्न लैंग्वेज को प्रायोरिटी दी जाती है, ठीक है। लेकिन इसमें किसको प्रायोरिटी दी जाती है, इसमें स्पोकन लैंग्वेज को दी जाती है। क्यों? क्योंकि हम इसमें चीजों को रट नहीं रहे हैं, याद नहीं कर रहे हैं, सीख नहीं रहे हैं, सिर्फ अपने मन मन मर्जी की तरह बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा आपका, हमेशा बोलने वाले भाषा को प्रायोरिटी दी जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा आपका, स्पोकन इंग्लिश होगा। थ्योरी, नेक्स्ट पॉइंट लिखा है आपका थ्योरी, तो ये थ्योरी में बेस्ड होता है, ठीक है। थ्योरी बेस्ड चीजें यहाँ पर होंगी, वहां पर आपका क्या होगा, वहां पर आपका लर्निंग होगा। और यहाँ पर क्या होता है, आप जितना ज्यादा सिद्धांत को पढ़ेंगे, लर्न उतना ही अच्छे से करेंगे। किसको लर्न करेंगे आप, लैंग्वेज को लर्न करेंगे। लेकिन ये जो लैंग्वेज होता है, आप अपने भाषा को जितना ज्यादा प्रयोग करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, वहां पर आपका क्या आएगा, वहां पर आपका एक्विजिशन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका डिडक्टिव टीचिंग, ठीक है। यहाँ पर डिडक्टिव टीचिंग का मतलब क्या है कि आप चीजों को ग्रामेटिकल फॉर्म में सीख रहे हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, रूल ड्राइव होता है, ठीक है। रूल को आप ड्राइव, यहाँ पर कार का ड्राइव करना और रूल ड्राइव करना में थोड़ा सा डिफरेंस है। जब आप क्या करते हैं, रूल को ड्राइव करते हैं, रूल को सीखते हैं, तो वहां पर क्या होता है आपका डिडक्टिव टीचिंग होता है, ठीक है। इसमें टॉप डाउन एक पॉइंट लिखा हुआ है, टॉप डाउन। यहाँ पर टॉप डाउन का मतलब क्या है, देखिए लर्निंग में क्या होता है ना कि आप ऊपर से नीचे की ओर आते हैं। कैसे आते हैं, अब देखिए अगर आपको कोई स्टोरी पढ़नी है, कोई कहानी पढ़नी है, तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, सबसे पहले वो जो स्टोरी लिखी हुई है पहले उस सेंटेंस को समझना होगा। अब सेंटेंस को समझने के लिए आपको उसका वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए। अब वर्ड का मीनिंग पता होने के लिए आप, आप उसको क्या करेंगे, डिक्शनरी में खोजेंगे, फिर डिक्शनरी से फिर थोड़ा सा और उसमें जाएंगे, मे भी आपको कुछ स्पेलिंग भी ना पता हो, मिस्टेक हो, तो आप क्या कर रहे हैं, अप से डाउन की ओर जा रहे हैं, मतलब टॉप से डाउन की ओर, ठीक है, ऐसे जा रहे हैं आप। पहले आप स्टोरी में थे, अब आप किस में आ गए, सीधा मीनिंग निकालने पे आ गए। तो आप टॉप, टॉप से क्या हो रही चीजें, डाउन में हो रही है। लेकिन यहीं पर आपका क्या हो जा रहा है, एक्विजिशन में बॉटम अप हो रहा है। बॉटम अप ये अच्छा होता है, क्यों, एक्विजिशन में ना आप चीजों को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं, ग्रहण करते हैं। अब देखिए बॉटम अप का मतलब क्या है यहाँ पे, बॉटम अप का मतलब यहाँ पर ये है कि अगर कोई बच्चा है ना, तो सबसे पहले वो क्या करेगा, एबीसीडी, उसको पहले एबीसीडी पढ़ाया जाता है, ठीक है, फिर वर्ड्स को जोड़ना सिखाया जाता है, फिर उस वर्ड्स को पढ़ना बताया जाता है, फिर उस वर्ड्स, वर्ड्स का क्या करता है वो अर्थ निकालना सीखता है। जब वो वर्ड्स का अर्थ निकालना सीखता है तो उसको क्या करता है, जमाना सीखता है, फिर उसका सेंटेंस बनाना सीखता है, फिर प्रॉपर उसी सेंटेंस से वो पोएम्स क्या करता है, स्टोरी, ये सब क्या करता है, बनाना सीख जाता है। देन वो कन्वर्सेशन भी करने लगता है। तो क्या कर रहा है बच्चा, छोटे से पहले इतना था, फिर थोड़ा बढ़ा, फिर और बढ़ते ही जा रहा है। तो ये क्या कर रहा है, बॉटम से अप की ओर बढ़ रहा है ना, तो यही है दोनों में डिफरेंस। याद रखिएगा, लर्निंग में टॉप से डाउन की ओर जाते हैं, लेकिन एक्विजिशन में बॉटम से अप की ओर जाते हैं, ठीक है। प्रीसेट सिलेबस, देखिए इसमें क्या होता है, लर्निंग में सिलेबस जो होता है पहले से सेट होता है। देखिए जैसे कि आप गो का देखेंगे, गो का तीनों जो फॉर्म है वो पहले से एकदम फिक्स्ड है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, एक्विजिशन में ऐसा नहीं होता, ये आपकी गतिविधियों पर क्या करता है, निर्भर करता है, ठीक है। यहाँ पर एक्टिविटीज की बात लिखी है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका प्रीसेट सिलेबस हो गया और यहाँ पर इम्प्रोवाइज्ड एक्टिविटीज हो गया, ठीक है। एक्टिविटीज अबाउट द लैंग्वेज, इसमें जो लैंग्वेज में होता है ना, आपका लैंग्वेज लर्निंग में होता है, वो ठीक ठाक एक्टिविटीज होता है, ठीक है, उतना मतलब नहीं रहता है। लेकिन जो होता है ना आपका इसमें एक्विजिशन में, इसमें लैंग्वेज को जानने के लिए ही एक्टिविटीज किया जाता है। मतलब ऐसा नहीं है कि हमारा उद्देश्य ही लैंग्वेज को सीखना हो, हम नेचुरली सीख जाते हैं। यहाँ पर बार बार नेचुरल वर्ड यूज हो रहा है, इसका मतलब ये है कि कोई भी एफर्ट्स नहीं लग रहा है। जहां पर एफर्ट्स लगे वहां पर आपका क्या होगा, वहां पर आपका लर्निंग होगा, और जहां पर एफर्ट्स नहीं लगे वहां पर आपका क्या होगा, एक्विजिशन होगा, ठीक है। फोकस ऑन फॉर्म, फॉर्मूलों पर क्या होता है, इसका फोकस होता है, ठीक है। उसे लगता है, अब देखिए मैंने एक एग्जांपल दिया कि गो का तीनों फॉर्म, ठीक है, तो इसका फॉर्म क्या है, फिक्स्ड है, और क्या होता है ये उस पर फोकस्ड होता है। आप गलत नहीं कर सकते हैं। अगर आप गो का सेकंड फॉर्म को थर्ड फॉर्म में लिखें या थर्ड को सेकंड में, तो वहां पर आप क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, फोकस ऑन कम्युनिकेशन में होता है, ठीक है, बातचीत पर होता है, ठीक है। इसमें ऐसा कुछ नियम नहीं होता है, किस पे, आपके एक्विजिशन में। आप यहाँ तक हम देख लिए फोकस ऑन फॉर्म और फोकस ऑन कम्युनिकेशन, ठीक है। इसमें क्या प्रोड्यूस किया जाता है, इसमें नॉलेज को ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है, किसमें, लर्निंग में। लेकिन इसमें क्या किया जाता है, एबिलिटी, काबिलियत को देखा जाता है। इसमें हमेशा फोकस आपकी नॉलेज पे, आपको कितना ज्ञान है, ठीक है, कितनी जानकारी है, इस पर ध्यान दिया जाएगा। किसमें, लर्निंग में, क्योंकि लर्निंग का काम ही है सीखना। आप जितना ज्यादा चीजों को क्या करेंगे, सीखेंगे, उतना ही ज्यादा यहाँ पर आपका क्या होगा, नॉलेज गेन होगा, बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, काबिलियत, और काबिलियत तो किसी भी चीज से आ सकती है, तो यहाँ पर क्या होगा, आपका एक्विजिशन होगा।
याद रखिएगा, जहाँ पर नॉलेज की बात की जाए वहाँ पर आपका लर्निंग होगा, और जहाँ पर एबिलिटी की बात की जाए वहाँ पर एक्विजिशन होगा। ठीक है, एक बार मैं फिर रिवाइज करा दे रही हूँ। जहाँ पर लर्निंग की बात आए तो कुछ कुछ पॉइंट्स को याद रखिएगा कि लर्निंग जो होता है वो आर्टिफिशियल होता है, लेकिन जो एक्विजिशन होता है वो नेचुरल होता है। आपका जो लर्निंग होता है उसमें माइंड क्या होता है, एकदम अलर्ट होता है, लेकिन इसमें अलर्ट नहीं होता है। ठीक है, लर्निंग आपका सिस्टमेटिक वे पे होता है, लेकिन एक्विजिशन सिस्टमेटिक वे पे नहीं होता है। ठीक है, और क्या होता है, लर्निंग टॉप से डाउन की ओर जाता है, लेकिन एक्विजिशन में हम बॉटम से अप की ओर जाते हैं। ठीक है, इसमें रूल्स होते हैं, ग्रामर होते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं होता है। लर्निंग आपका क्या हो सकता है, सेकेंड लैंग्वेज या फॉरेन लैंग्वेज हो सकता है, लेकिन एक्विजिशन आपका मदर टंग होगा। ठीक है, आपकी मातृभाषा। और डिफरेंस लिखा है, देखिए इसमें लिखा है कॉन्सियस प्रोसेस। ठीक है, आप क्या होते हैं, मतलब एकाग्र होते हैं। ठीक है, लेकिन इसमें क्या होता है, सबकॉन्शियस, इसमें नहीं होता है ऐसा। आप चीजों को आपके में रहता है वो आपका क्या होता है, ऑटोमेटिक चीजें बाहर आती है नेचुरल वे पे। ये क्या होता है, फॉर्मल होता है। ठीक है, फॉर्मल इंस्ट्रक्शन होता है, लेकिन ये फॉर्मल नहीं होता, ये विदाउट फॉर्मल इंस्ट्रक्शन होता है। इसमें आप फॉर्मली चीजों को बोलते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर आप क्या होते हैं, पर्सनल होते हैं। पर्सनल इन द सेंस कि जो मन में है आपके वो आप क्या कर रहे हैं, सामने वालों को एक्सप्रेस कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप संभल कर बातें करते हैं। Limited exposure to the language. ठीक है, इसमें लैंग्वेज को, लैंग्वेज के लिए क्या होता है, लिमिटेड एक्सपोजर होते हैं। ऐसे समझ सकते हैं, कुछ अगर कुछ नियम होते हैं, ठीक है, वो भी लिमिटेड होते हैं, जो आपको क्या करता है, आपकी एम तक पहुंचाते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, ये आप पे डिपेंड करता है। ठीक है, आप जितना चाहें। ठीक है, हायर लेवल ऑफ अब्स्ट्रक्शन, यहाँ पर अमूर्त की बात कर रहे हैं। अमूर्त अब्स्ट्रक्शन मतलब क्या होता है कि आ, ऐसे कर सकते हैं कि अमूर्त में ग्रामर वगैरह ज्यादा रहता है। ठीक है, अमूर्त में हम चीजों को आ, देखते तो हैं पर उसे छू नहीं सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अब्स्ट्रक्शन क्या होता है, हायर लेवल पर होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप नियम को, रूल्स को, नियम रूल्स, ठीक है, एक ही है ग्रामर, कुल मिला के ग्रामर। आप ग्रामर को क्या, जहां पर ग्रामर, क्योंकि लैंग्वेज में ही तो ग्रामर होता है, चाहे आपका वो हिंदी ग्रामर हो या आपका इंग्लिश ग्रामर हो, तो यहाँ पर क्या होता है, अब्स्ट्रक्शन क्या होता है, हायर लेवल पे होता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर अब्स्ट्रक्शन या तो नो ना नहीं होगा या तो वेरी लो, बहुत कम मात्रा में होगा। क्यों? क्योंकि आप एक्विजिशन में जो चीजों को देखते हैं, छूते हैं, महसूस करते हैं, ठीक है, उसे क्या करते हैं आप, एक्वायर करते हैं, अर्जित करते हैं। इसीलिए इसमें अब्स्ट्रक्शन क्या होता है, या तो नहीं ही होगा या तो बहुत कम होगा।
इसमें क्या होता है, स्टडियल कैपेबिलिटीज, जितना आप पढ़ोगे उतना आप क्या करोगे, लैंग्वेज को सीखोगे, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा लैंग्वेज लर्निंग। यहाँ पर क्या होगा आपका, स्पॉन्टेनियस कैपेबिलिटीज होगा, ठीक है। इसमें वही स्पॉन्टेनियस कैपेबिलिटीज का मतलब ये है नेचुरल, ठीक है। ये आप ऑटोमेटिक चीजों को सीखेंगे। चलिए क्वेश्चन देखिए ध्यान से, हमने लैंग्वेज और एक्विजिशन देखा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका क्वेश्चन देखेंगे, इससे कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। The way through which the art of using skill and practice is give to learn is called. अगर हम प्रैक्टिस और स्किल से क्या कर रहे हैं, लर्न को सीख रहे हैं, लैंग्वेज को क्या कर रहे हैं, सीख रहे हैं या यूज कर रहे हैं, तो वहां पर क्या होगा, देखिए यहाँ पर लर्न, तो क्या होगा, यहाँ पर आपका लर्निंग होगा, ठीक है, ठीक है। प्रैक्टिस अगर आपका नेचुरल वे पे होता है तो वहां पर क्या होगा, एक्विजिशन होगा। लेकिन अगर आर्टिफिशियल हो रहा है, एक सिस्टमेटिक और कॉन्शियस माइंड पे हो रहा है, तो वहां पर आपका क्या हो जाएगा, आपका लर्निंग हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, when language is learn naturally and without any systematic practice. देखिए मैंने अभी जस्ट कहा आपसे कि जहां पर सिस्टमेटिक वे पे चीजों को की जाए वहां पर आपका क्या होगा, लर्निंग होगा। लेकिन अगर सिस्टमेटिक वे पे ना की जाए तो वहां पर आपका क्या होगा, एक्विजिशन होगा। तो यहाँ पर दो वर्ड मिल गए हमें, दो हिंट मिल गए, एक तो नेचुरल और एक विदाउट एनी सिस्टमेटिक प्रोसेस। तो इसका आंसर क्या होगा आपका, लर्निंग तो नहीं होगा। फर्स्ट लर्निंग, लर्निंग की बात कर दिया, ये तो हमने देखा ही नहीं, तो आंसर क्या हुआ आपका, आंसर नंबर सी, ठीक। थर्ड क्वेश्चन है आपका statement, statement which is not true in context of learning and acquisition. Learning and acquisition के लिए कौन सा क्या है आपका आ, सही स्टेटमेंट नॉट ट्रू, सही नहीं है। एक्विजिशन इज नेचुरल प्रोसेस, हाँ बिल्कुल आपका एक्विजिशन क्या है, नेचुरल प्रोसेस है। Learning is a continuous process, हाँ क्योंकि आप क्या करते हैं, जैसे ही आपका जन्म होता है, जैसे ही एक बच्चे का जन्म होता है, वो क्या होता है, बच्चे के जन्म से ही वो क्या करता है, सीखना प्रारंभ होता है। आप देखते होंगे CDP में कि बच्चा क्या करता है, जैसे ही जन्म लेता है, ठीक है, जिसे हम शैशवावस्था कहते हैं, जीरो से दो वर्ष का जो अवस्था होता है इसे हम शैशवा अवस्था कहते हैं। तो बच्चा क्या करता है, जन्म लेते ही चीजों को क्या करना करता है, चीजों को सीखना शुरू कर देता है और कंटिन्यू जब तक वो अपनी मृत्यु को या क्या नहीं हो जाता है, खत्म नहीं हो जाता है, तब तक वो क्या करता है, लैंग्वेज सीखता है या कोई भी चीज हो उसे क्या करता है, वो लर्न करता है। यहाँ पर बस लैंग्वेज की बात नहीं हो रही, यहाँ पर सिंपली लर्निंग की बात हो रही है। आप जो भी चीजें सीख रहे हैं वो आपका क्या होगा, लर्निंग होगा, ठीक है। Learning result in subject proficiency, ठीक है, बिल्कुल सही है। Acquisition helps in cognitive abilities, नहीं जरूरी तो नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसमें ये भी आंसर ठीक हो सकता था, लेकिन हमें क्या करना है, सबसे बेस्ट आंसर को सिलेक्ट करना है। इसमें तीनों आपके एकदम सही जा रहे थे, लेकिन ये थोड़ा कम हो रहा था, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका फोर्थ नंबर हो जाएगा। तो इस-, इसमें ध्यान रखिएगा कि आंसर इसमें बहुत सारे आपको लगेंगे कि ये भी सही हो सकता है, ये भी सही हो सकता है, ये थोड़ा, तो चीजों को ध्यान रखिएगा कि जो आपको सबसे बेस्ट लगे उस पर फोकस करिएगा, ठीक है। क्योंकि CDP का काम ही है, जितना ज्यादा वो आपको रिलेट कर करके आपको क्या करता है, घुमाने का प्रयास करता है। द एक्वायर्ड सिस्टम और acquisition of a language is the, ठीक है, एक्वायर्ड सिस्टम और acquisition of a language is the क्या होगा, फॉर्मल स्किल डेवलपमेंट। देखिए ये ठीक होता, लेकिन यहाँ पर क्या कर दिया, फॉर्मल की बात कर दिया, तो जहां पर फॉर्मल हो वहां पर क्या एक्विजिशन हो सकता है, बिल्कुल नहीं। तो ये ऑप्शन आपका क्या हो गया, गलत हो गया। और दूसरा आपका सबकॉन्शियस प्रोसेस, बिल्कुल यहाँ पर सबकॉन्शियस की बात कर दिया, चूंकि मैंने आपको बताया था कि एक्विजिशन में क्या होता है, सबकॉन्शियस होता है व्यक्ति, तो ये आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। देख लेते हैं, input output process, self monitoring, learning, ये लर्निंग फिर आ गया, ये गलत। इनपुट आउटपुट प्रोसेस, ठीक है, ये भी सही हो सकता था, लेकिन जहां पर इनपुट आउटपुट हो जाए वहां पर थोड़ा एक्विजिशन कहना भी ठीक नहीं होगा। तो ये क्या होगा, सबकॉन्शियस प्रोसेस होगा, क्या आपका, आपका एक्विजिशन, ठीक है। Learning is a language is कैसा प्रोसेस है, ग्रेजुअल प्रोसेस है, लास्ट प्रोसेस तो हो नहीं सकता, इंस्टेंट तुरंत सीखने वाला तो प्रोसेस है ही नहीं। ऑल इंक्लूसिव प्रोसेस नहीं, पूरी चीजें तो आप नहीं वो कर पाते ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये यहाँ पर ग्रेजुअल प्रोसेस, ग्रेजुअल प्रोसेस का मतलब क्या है, यहाँ पर इसका मतलब है क्रमिक रूप से होने वाली प्रक्रिया, ठीक है। तो आंसर नंबर ए इसका आपका सही होगा। देखिए टीएलएम हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। टीएलएम, टीएलएम का मतलब होता है टीचिंग लर्निंग मटेरियल बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कल हम टीएलएम देखेंगे कि टीएलएम क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में हम ध्यान से पढ़ने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।